जोकेटों की बारिश मिसायलों की विद्धन सक्मार जख्मी और लखु लुखान इस्रेल कहां है अमेरिका क्या इस्रेल को बचाने के लिए मैदान में उद्री का अमेरिका क्या परतमान हालात से लड़ने के लिए इस्रेल को हथियारों की सप्लाई भी करने बाला है अमेरिका अमेरिका के राजश्रबदी जो बाइडन का इस्रेल को लेकर दिया गया सबसे ताजा बयान देखिए आगे बताएंगे कि दोस्त इस्रेल के रक्षा के लिए अमेरिका ने कौन सा सीक्रेट प्लैन तयार किया है आतंकवादी हमलों के मद्दे नजर इस्रेल को अपनी और अपने लोगों के रक्षा करने का अधिकार है ये इजरेल के किसी भी शक्त्रों के लिए इन हमलों का फाइदा उठाने का वक्त नहीं है। दुनिया देख रही है। अमेरिका एक्षन में हैं क्योंकि मध्य भूरों में इजरेल के बिना उसका अस्तित्व अधूरा है। अमेरिका इजरेल का सबसे करीबी सायोगी, सबसे बड़ा साजिदार और आल वेदर फ्रेंड रहा है। हमास का हमला हो या हिजबुला का अटायप अमेरिका की दीखी नजर इजरेल संकट पर है। लेकिन सवाल है कि अमेरिका इस वक्त इजरेल को किस तरह से मदद कर सकता है या कर रहा है। अमेरिका इन देशों से संपर्ट में है लेकिन इन देशों ने तो हमास के हमले का समर्थन किया है। ये देश एक सुर में इसरेल की निंदा कर रहे है। इसरेल से इन देशों का अलग-अलग समय पर अलग-अलग मुद्दो को लेकर तनाव रहा है। ये सारे देश इसरेल से बदला लेने के फिराप में रहते हैं। और हमास के हमले के बाद इन देशों को इसरेल से बदला लेने का मौका मिल गया है। लिहाज़ा अमेरिका इन देशों के संपर्क में रहकर बहुत बड़ा कुछ कर पाएगा। इसकी उमीद नहीं ही करनी चाहिए। ऐसे में सबाल है कि अमेरिका इसरेल को किस तरह से मदद पहुँचा रहा है। इसकी डीटेल आपको दिखाएंगे। लेकिन उसके पहले वो देखिए जिसे लेकर कहा जा रहा है कि इस युद्ध के लिए जो वाइडन ही जिम्मेदार है। कहा जा रहा है कि जो बाइडन ने कैदियों की अतला बदली के साथ ही इरान के लिए जो 6 अरब डॉलर का फंड दिया उसी ने इस्राइल पर हमास के हमले का रास्ता खूल दिया इरान हमास और हिजबुला का समथर, पैसा, ट्रेनिंग और शरण देगर करता है इरान के बिना इस्राइल पर हमले की हम्मत और कुवद हमास में कटा ही नहीं है लिहाज़ा अमेरिका में सवाल पूछा जा रहा है फ्लोरिडा के गवर्नर रॉन डेसेंटिस को सुनिये इरान ने इस्राइल के खिलाफ इस युद में फंडिंग में मदद की है और जो बाइडन की नीथियों ने इरान के खजाने को भर दिया है इसकी तस्दीक करपाना मुश्किल है क्योंकि पश्चिमी मीडिया में ये रेपोर्ट भी छप रही है कि इरान को जो बाइडन ने जिस छे अरब डॉलर का फंड दिया है वो पूर्ण रूप से मानवी उर्देशों के लिए है उसका इस्तेमाल यद्ध के लिए इरान नहीं कर रहा है लेकिन इतनात होता है कि इरान इसरेल को बहुत सोची समझी रणनीती के तहत तबाह करने पर तोला है आपको आगे दिखाएंगे अमेरिका के राश्रबदी जो बाइडन ने इसरेल के प्रधान मंत्री बेन्यमिन नेतन याहू को फोन पर क्या कहा लेकिन उसके पहले सुन्योजित तरीके से इसरेल पर हमले की रची गई साजिश की डीटेल देखना ज़रूरी है क्योंकि हमास के हमले की टाइमिंग सीधा इशारा कर रही है कि इसरेल पर पिछले 50 सालों में सबसे बड़े हमले की प्लैनिंग फिलिस्तीन ने नहीं इरान में रची गई इरान ने बहुत चालाकी से हमास का मुखवता पहना और इसरेल के सुरक्षा सिस्टम को चतना चूर करते हुए देश में घुस गया मिडल इस्ट पिछले कुछ महीनों में शांती की ओर लोट रहा था हाल के दिनों में इसरेल के साथ अरब मुलकों के रिष्टे सामान ने हो रहे थे लेकिन इस हमले ने एक बार फिर से मिडल इस्ट में उथल पुथल मचा दी है जिस गुडवाजी के खत्म होने के आसार नजर आ रहे थे वो अब फिर से मजबूत होई है इसरेल से अरब देशों के रिष्टों के नए चेप्टर से ही इरान आग बबूला है शान्ती स्थापित होती तो फिर फिलिस्तीन के लिए आवाज उठाने वाला कोई नहीं बच्चता उपर से ऐसा होने पर इरान को भी घाटा था क्योंकि वो मध्यपूरों में अलग धलग पड़ जाता यही वज़ा है कि हमास के हमले के बाद उसके समर्थन में आवाज उठाने वाले पहले मुलकों में इरान शामिल रहा है रॉइटर्स के रिपूर्ट के मुताबिक अमेरिका साओधी अरब और इस्रैल के बीच रिष्टे सामान ने करवाने में जुटा है इसके बदले में साओधी अरब को अमेरिका के साथ एक रक्षा समझोता करने का मौका मिलता ऐसा होने पर सौधी अरब और इरान के बीच सोला के दर्वाजे भी बंध हो जाते क्योंकि तेहरान वशिंटन के खिलाफ रहा है अगस्त में ही सौधी अरब के क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान ने इरानी विदेश मंत्री से मुलाखार की थी सौधी अरब अगर इसरेल के करीब जाता है तो इससे इरान संग उसके सुधर रहे रिष्टे पटरी से उतर जाते साथ ही साथ फिलिस्तीन का मुद्दा भी ठंडे बस्ते में चला जाता इरान फिलिस्तीन का कटर समर्थक रहा है लिहाजा इस्रेल सौधी अरब की दोस्ती होती तो हमास और फिलिस्तीन शरमपंती समों का अस्तित्व ही संकट में पढ़ जाता ऐसा किसी भी हालत में नहीं होने देना चाहता माना जा रहा है कि इसी के चलते हमास ने इस्रेल को निशाना बनाया ताकि भीर से फिलिस्तीन के लिए आवाज बुलंद हो सके लेकिन मुद्दा सिर्फ फिलिस्तीन नहीं है मुद्दा पूरा मध्यपूरो है जहां चीन का भी इंटरेस्ट है और अमेरिका मध्यपूरो में बढ़ते चीन के प्रभाव से भी आशंकित है लिहाजा अमेरिका इस्रेल पर हुए हमास के हमले का करारा जवाब जरूर देगा क्योंकि ये मैसेज चीन को भी होगा कि अमेरिका ही एक मात्र देश है जो मद्य पोरो में शान्ती इस्थापित कर सकता है ऐसा क्यूं है? पहले वो समझते हैं उसके बाद दिखाएंगे अमेरिका से इस्रेल को भीजी गई मदद की सबसे बड़ी खेप की डिटेल क्या है? चीन ने इस साल मिडल इस्थ में अपनी कूटनीती को आगे बढ़ाया है सौधी अरब और इरान के बीच मध्यस्ता की और दोनों देशों के बीच रिष्टों की नई शुर्बात कराए चीन ने ऐसा मध्यपोरों में अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए किया लेकिन इसका साइड इफेक्ट अच्छा हुआ सौधी अरब इरान की दुश्मनी के चलते एक नहीं इराक, सीरिया, लेपनन, यमन और पहरीन, सहित, ख्षेत्र के कई देशों की अस्थिरता कम होई अमेरिका शांती तो चाता है लेकिन के शांती चीन के असर से पैदा हो वशिंटन डीसी नहीं चाता इसलिए अमेरिका ने सौधी अरब और इस्रेल को एक दूसरे के करीब लाना शुरू किया बाद बहुत तेजी से आगे बढ़ रही थी लेकिन इस शांती बहाली को इरान की नजर लग गए नतीजा सामने है इस्रेल से फिलिस्तीन पर हुए सबसे ताजा हमले की तस्वीर देखिए आगे दिखाएंगे कि पेंटागन में हमास के ओल आउट के प्लैन पर क्या विचार चल रहा है अमेरिका इस्रेल के साथ खड़ा है मदद कर रहा है तो ये इस्रेल को मजबूत करने से जादा अमेरिका के लिए फायदे का सोधा है मधिपोरों में खेले गए खूनी खेल के बारे में इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इसमें तीन देशों के हिस्सेदारी है पहला रूस जिसकी हमास से निकटता के खबरें पश्यमी मीडिया में खूप चकती है और दूसरा इरान का मामला तो खोला खेल फरुखा बादिवाला है इरान हमास को खोला प्रशिक्षन और राजनेतिक समर्तन देता है जिसकी डीटेल आप देख चुके हैं अब इरान के राजशबदी इबराहिम रैसी ने फून पर हमास के नेता से बात की है तीसरा देश है शीन जिसके लिए कहा जा रहा है कि हो सकता है शीन ने हमास को हमले की तक्नीक बताई है अमेरिका के कट्टर दुश्मन इन तीन देशों को एक साथ सबक सिखाने का जो बाइडन के पास अच्छा मौका है इसराइल की पिछ पर अमेरिका की अब की बैटिंग बहुत अच्छी रही है लेकिन अब की बार इसराइल ज्यादा मुश्किल में है क्योंकि रूस, इरान और चीन तीनों मिलकर मध्यपोरों में बड़ा खेल खेल रहे है और कहा तो ये भी जा रहा है कि इसमें तुर्की भी शामिल है तुर्की ने पिछले महिने में हमास को हत्यारों की सब्लाई की थी लेकिन इसराइल ने इसे रोक लिया था हाला कि इस खबर की पुष्टी नहीं की जा सकती लेकिन इतना तो फिलहाल तै देख रहा है कि ये तीनों देश बहुत आक्टिव हैं चीन ने जो सबसे ताजा बयान दिया है वो देखिए शांथी प्रक्रिया को लंबेव समय तक लटका करना ही रखा जा सकता संघर्ष को समाप्त करने का मूल रास्ता दो राश्र समाधान को लागो करना और एक स्वतंत्र फिलिस्तीन राश्र के स्थापना करना है मतलब चीन का कहना है कि ऐसे संघर्ष को तभी समाप्त किया जा सकता है जब शान्ती प्रक्रिया पर अमल हो और के शान्ती आएगी कैसे तो चीन ने इसके लिए फिलिस्तीन को स्वतंत्र राश्र गोसित कर देने की बात कही है। असल में चीन चाहता भी नहीं कि उसके शान्ती प्रयासों का मतलब इरान के खिलाप समझा जाए। इस्रैल के जरिये वो अमेरिका को मध्य पूरू से रुकसत करना चाहता है। और अमेरिका है कि इस्रैल के लिए अपने हथ्यारों के बंडार खोलने में सेकंड बर की भी देरी नहीं लगाने बाला। अमेरिका के राश्रबदी जो बाइडन ने इस्रैल को आठ बिलियन डॉलर की आपात कालें सेन ने मदद देने को मन्जूरी दी है। इस्रैल को अमेरिका से मदद सिर्फ चाहिए नहीं, जल्दी चाहिए। बाइडन प्रशासन यही मदद पहुँचा रहा है। लेकिन सवाल सिर्फ इस्रैल, हमास या हिजबुला का नहीं। सवाल है अर्बों के 32 दातों के बीच बसे इस्रैल का, जिसका अर्ली वर्निंग सिस्टम 5,000 प्रोकेट हमलों की सूचना देने में नाकाम रहा। इस्रैल, अमेरिका की दोस्ती के किस्से, आपको इंटरनेट पर भरे पड़े मिलेंगे। लेकिन इस रिष्टे का असली इम्तिहान अब आया है। जब इरान और इस्रैल जैसे दो परमाणों शक्ति संपन्न देश एक दूसरे के सामने हैं। अमेरिका का अगला कदम क्या होगा? हमास और इस्रैल का इम्जुप में आगे क्या होगा? और भेन्यमिन नेतन याहु इस सोची समझी साजिश के तहट किये गए हमलों का कितना मोतोर जवाब देते हैं। देखना दिल्चस्प होगा और इस बीच इससे भी दिल्चस्प होगा कि अमेरिका इस्रैल का कितना और कहां तक साथ देता है? झाल